Hello what's up guys, my name is Binod Bahadur Thapa और आज हम इस वीडियो में देखेंगे what is BackEnd Development in Hindi. तो चलिए गाइस शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले गाइस आप लोगों को एक क्विक अपडेट देना चाहूंगा, दैट इज आज मेरा ये BackEnd Development tutorial के ऊपर सेकंड वीडियो होने जा रहा है। एंड मैंने कल ही के दिन आप देख सकते हो फर्स्ट वीडियो को अपलोड कर दिया था। अगर अभी तक आपने ये वीडियो नहीं देखा तो डोंट वरी, इसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट सेक्शन पे प्रोवाइड करा दूंगा, जरूर देख लीजिए। क्योंकि मैंने इसमें बताया कि हमारा ये जो सीरीज है BackEnd Development जिसमें हम PHP and MySQL देखने वाले, उसका वर्क फ्लो कैसे होने वाला है। ऑलराइट, और मैंने इसका प्लेलिस्ट भी क्रिएट कर दिया, इसका लिंक भी मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको प्रोवाइड करा दूंगा। सो देखिए गाइस आज हम देखने वाले what is BackEnd Development. तो चलिए गाइस शुरू करते हैं। देखिए what is BackEnd Development, and मैं चाहता हूं कि आप थोड़ा सा सोचें because we all know what is front end development, तो उसी से रिलेटेड है BackEnd Development भी, बट क्या होता है ये BackEnd Development। एंड गाइस इसके डेफिनेशन को बताने से पहले मैं आप लोगों को एक लाइन सुनाना चाहूंगा जो you know मैं कल रात को सोच रहा था आप लोग को बताने के लिए, जिससे आपको ये मैं कॉन्फिडेंस दिला सकूं that BackEnd Development easy है। तो गाइस ध्यान से सुनिएगा। देखिए लाइफ में कुछ चीजें इतनी भी कॉम्प्लिकेटेड नहीं होती जितना हम उसको बार बार सोच के बना देते हैं। सो गाइस आपको लाइन कैसा लगा मैं आपको बताना चाहूंगा। ये जो लाइन है ना ये परफेक्टली BackEnd Development के साथ जुड़ा हुआ है। क्यों? क्योंकि आज भी अगर आप किसी से भी पूछोगे they are like front end development बहुत ईजी है, ये बच्चों का काम है, अगर कुछ बड़ा करना है तो go for BackEnd Development। Guys मैं मानता हूं बड़ा करने के लिए BackEnd Development भी जरूरी है, लेकिन ऐसा भी कुछ नहीं कि फ्रंट एंड डेवलपमेंट सिंपल है और BackEnd Development हार्ड है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। फ्रंट एंड डेवलपमेंट अगर सिंपल है it means BackEnd Development भी सिंपल है, इजी है। ये आप अपने माइंड में हटा लो कि नहीं यार BackEnd Development बहुत मुश्किल है, बिल्कुल भी नहीं, एकदम सिंपल है। और मैं ये आपको गारंटी देता हूं, मेरा ये सीरीज देखने के बाद आप तो जरूर बोलोगे हाँ यार BackEnd Development एकदम सिंपल है, मैं फालतू में इतना टेंशन ले रहा था। ठीक है, तो देखिएगा इस क्या होता है BackEnd Development। ऑलराइट गाइस, तो अब अपने माइंड को एकदम रिलैक्स रखिए और ये बोले कि हाँ मैं BackEnd Development सीख सकता हूं क्योंकि ये बहुत सिंपल है, दिस इज इट। ठीक है, ये बस आपको अपने माइंड में चलाते रहना। तो देखिए अब हम डेफिनेशन पढ़ते हैं, that is BackEnd Development languages handle the behind the scene. ये वर्ड आपको बहुत ध्यान देना, that is behind the scenes functionality of web application. It's code that connects the web to a database, manages user connections and powers the web application itself. ये चीज आपको ध्यान देना है कि जो BackEnd Development लैंग्वेज जो हम सीख रहे हैं उसका मेन काम क्या है guys, it handles behind the scenes functionality of web application. अगर मैं आपको एक सिंपल तरीके से आपको इसका एग्जांपल दूं you know, तो गाइस अगर आप मूवी देखते हो ना, आप जो हॉल में जाके मूवी देख रहे हो, आप क्या देखते हो मूवी में जो कैरेक्टर्स रोल प्ले करे, that is hero heroine villains you know, तो सिर्फ हमें वही दिखाई देता है मूवी में। लेकिन आपको मालूम है ना वो मूवी के पीछे अगर कभी भी बिहाइंड द सीन्स आता है तो हमें पता चलता है भाई सिर्फ हीरो हीरोइन नहीं है, कोई तो है जो उनको रिकॉर्ड कर रहा है, दैट इज योर कैमरामैन। सिर्फ कैमरामैन से काम नहीं चलेगा, we have a director, we have a producer, we have a sets में काम करने वाले क्रूज, मतलब क्या चीज नहीं है, मतलब वो सब जो है ठीक है, जो पॉसिबल कर रहा है कि हमें मूवी दिखाई दे फ्रंट एंड में। तो गाइस यही सब क्रू, कैमरामैन, डायरेक्टर, प्रोड्यूसर जो है, ठीक है, ये सब है आपके बिहाइंड द सीन्स के पीछे ये काम कर रहे हैं। तो उसी तरीके से हम इसको बोलेंगे बैक एंड वाले। और जो आपको कैरेक्टर प्ले करके हमें जो हॉल में दिखाया जाता है, ठीक है, that is your front end. तो सिंपल सा यही है, जो आपको मूवी दिख रहा है that is your front end. उसको पॉसिबल करने के लिए जो बिहाइंड द सीन में जो मेहनत हो रहा है that is your back end, ठीक है। अब ये तो चलो मैंने मूवी बता दिया, बस आप लोग को माइंड में रिलेट करवाने के लिए that is what is behind the scene. अब मैं आपको एक्चुअल प्रैक्टिकल करके दिखाऊंगा that what is behind the scene in web development. अब फ्रंट एंड क्या होता है एंड बैक एंड क्या होता है। देखिए गाइस, ये तो मैं अभी आपको प्रैक्टिकल करके दिखाई देता हूँ। गाइस वो एक्चुअल प्रैक्टिकल दिखाने से पहले मैं आप लोग को वर्क फ्लो बताना चाहूंगा, जहां मैं आपको स्टार्ट से एंड तक बताने वाला हूं कि जब आपको प्रोजेक्ट मिलता है तो क्या करता है UI, UX, graphic designer, front end developer and then back end development. ये मैं आपको वर्क फ्लो पहले इसी वीडियो में समझाऊंगा ताकि आपका पूरा डाउट क्लियर हो जाए, सिर्फ बैक एंड नहीं सब कुछ। तो देखिए गाइस सिंपल सा मैं आपको एक एग्जांपल बता रहा हूं, ऑलराइट। अब ध्यान से सुने, नहीं तो आप चाहे तो आंख भी बंद कर सकते हो, ठीक है। लेट से आपने एक कंपनी ओपन किया है, नहीं तो आप एक फ्रीलांसर हो, ये दो कंडीशन है। आपके पास एक क्लाइंट आया, ही सेस मुझे मेरे लिए पोर्टफोलियो क्रिएट करना है और उस पोर्टफोलियो में कॉन्टैक्ट अस का एक फॉर्म होना चाहिए, you know, जहां पे अगर कोई भी यूजर ऑनलाइन वहां पे अपना डेटा फिल कर रहा है, डेटा इंसर्ट कर रहा है, वो मुझे मेरे डेटाबेस पे दिखना चाहिए। दिस इज इट, क्लाइंट का रिक्वायरमेंट बस इतना ही। तो अब ये जो प्रोजेक्ट आपको मिला, सो आप कैसे करोगे, ठीक है। अगर एक कंपनी की एग्जांपल दूं, so we have a UI developer, you know, जिसको हम बोलते हैं यूजर इंटरफेस। वो उस पोर्टफोलियो का, वो जो क्लाइंट है उसके पोर्टफोलियो का क्या करेगा गाइस, वायर फ्रेम क्रिएट करेगा, लाइक स्केलेटन टाइप ढांचा बनाएगा कि कहाँ बटन्स होने चाहिए, कहाँ पे उनका इमेजेस होने चाहिए, कहाँ गैलरी होनी चाहिए, कहाँ कॉन्टैक्टर्स, कितने फॉन्ट्स, क्या सब वो हमारा यूजर इंटरफेस दिखाएगा by using wire frame. And उसको फिर चेक करेगा डैट वो जो वायर फ्रेम क्रिएट किया, जो स्केलेटन, जो ढांचा बनाया घर का, you know, घर शुरू करने से पहले उसका ढांचा बनाते हैं, वो परफेक्ट है या नहीं, तो वो यूजर एक्सपीरियंस उसको चेक करता है। एंड वंस यूजर एक्सपीरियंस ने बोला परफेक्ट, तो वो आगे जाता है आपके ग्राफिक डिजाइनर के पास। जो graphic designer by using Photoshop guys उसका पीएसडी फाइल क्रिएट कर देता है। एंड आप में से बहुतों ने बहुत बार सुना होगा, प्लीज मुझे बताओ पीएसडी टू एचटीएमएल कैसे कन्वर्ट करते हैं, दैट इज इट। क्योंकि ग्राफिक डिजाइनर अब उस वायर फ्रेम जो यूआई ने क्रिएट किया था, अब उसका बनाएगा पीएसडी फाइल, मतलब आपका वेबसाइट क्रिएट कर देगा लेकिन एक इमेज के फॉर्मेट में, ठीक है। अब वो आगे पास हो जाएगा हमारे फ्रंट एंड डेवलपर को, जो by using HTML, CSS, JavaScript, जो भी आजकल मॉडर्न लाइब्रेरी आ चुके हैं या आपके फ्रेमवर्क आ चुके हैं, उसकी मदद से वो अब जो इमेजेस की बनाया था पीएसडी फाइल, उसको वो जान देगा और कोड की मदद से वेबसाइट क्रिएट कर देगा। But that is only static, वो फ्रंट एंड डेवलपर का काम है। और जब सब कुछ रेडी हो गया है, नाउ एक चीज बच गया, ठीक है, फ्रंट एंड डेवलपर ने सब कुछ बना दिया, एक चीज वो नहीं कर पाएगा, दैट इज कि जो कॉन्टैक्ट अस फॉर्म है उस पे मैं ऐसा कौन सा कोड लिखूं जिससे अगर कोई भी यूजर ऑनलाइन उस पर डेटा फिल कर रहा है, दैट इज उसका नाम, मोबाइल नंबर और मैसेज, you know, वो उसको डेटाबेस पे दिखाई दे, वो फ्रंट एंड डेवलपर नहीं कर पाएगा। For that we need a back end development. This is it guys. यहाँ पे आपको आके BackEnd Development की जरूरत पड़ती है। और मैंने आपको पहले वीडियो में समझा दिया था कि अगर आपको सैलरी में थोड़ा सा हाइक चाहिए, you know, अगर आपको प्रमोशन चाहिए, then you must know what is back end development. तो वहां पे जाके BackEnd Development आता है गाइस, और इसको ही हम बोलते हैं backend development. This is it guys. यहाँ पे आके आपको BackEnd Development की जरूरत आ जाती है, ठीक है। तो इसलिए BackEnd Development इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि अगर आपने इतना कुछ कर लिया तो अब आपके पास एक कमी रह जाती है, दैट इज अगर आप BackEnd Development नहीं कर पाते हो तो आपके पास एक कमी ये रह जाएगी कि आपने सब कुछ तो क्रिएट किया, लेकिन कॉन्टैक्ट अस फॉर्म में यूजर अगर कोई भी डेटा फिल कर रहा वो उसको डेटाबेस पे दिखाने के लिए गाइस आपके पास कोई आइडिया नहीं होगा मैं कैसे करूं उसको। तो वही फंक्शनैलिटी पाने के लिए, बिहाइंड द सीन फंक्शनैलिटी पाने के लिए we need a back end development, ठीक है। अब मैं आपको बताता हूं कि इसका जो कॉन्टैक्ट अस फॉर्म वाला था वो मैं अभी आपको लाइव प्रैक्टिकल करके दिखाता हूं। मैंने ऑलरेडी क्रिएट किया, मैं आपको दिखाऊंगा कॉन्टैक्ट अस फॉर्म में हमने कैसे फिल किया और वो हमारे डेटाबेस पे कैसे दिख रहा है। लेकिन सबसे पहले बात ये आती है कि जैसे फ्रंट एंड डेवलपर की हम बात करते हैं तो तीन ऐसे you know programming language बोलिए या आप हाइपरटेक्स्ट बोलिए जो कंपलसरी माइंड में आ ही जाता है, that is HTML, CSS and JavaScript, जो आपको आना ही चाहिए। तो उसी तरीके से अगर हम BackEnd Development सीखना चाहते हैं या अगर आप अपने आप को BackEnd डेवलपर बोलते हो तो मतलब हमें क्या सीखे, कौन सा लैंग्वेज हमें करना चाहिए। So guys it's totally depend on you, you know, आपके एरिया में, आपके लोकेलिटी में या जिस कंपनी में आप जाना चाहते हो। बट आप बिल्कुल टेंशन मतलब गाइस, ये तो मैं आपको गारंटी देता हूं कि अभी भी इंडिया में मोर देन 60% कंपनी you know जब BackEnd Development की बात आती है तो वो पीएचपी ही प्रीफर करती है as a server side scripting language and for database, जो आपको पॉसिबल करेगा कि वैल्यू दिखाई दे, और वो लोग यूज करते हैं MySQL। So this is it guys. अगर आपको BackEnd डेवलपर बनना है so you must know what is PHP, complete PHP and then MySQL। ऐसा भी नहीं कि एकदम डिटेल में डीप में ही जानना जरूरी तो ही नौकरी मिले, ऐसा बिल्कुल नहीं। अगर जो ये पोर्टफोलियो वेबसाइट मैंने आपको बताया, बस अगर आप इतना भी आप कर लेते हो कि किसी तरीके से वो जो फिल यूजर जो भी फिल कर रहा है वो आप डेटाबेस पे दिखा सको, वो इनफ है। एटलीस्ट आप क्वालिफाई कर जाओगे एंड धीरे धीरे प्रैक्टिस करते करते कंपनी में काम करते करते आप सीख जाओगे आगे और, क्योंकि बहुत कुछ है ना, सिर्फ उतने से काम नहीं, लेकिन आप जरूर सीख जाओगे। तो इतना तो मिनिमम रिक्वायरमेंट है ही। एंड गाइस मैं सिर्फ PHP and MySQL ही इसलिए बोला क्योंकि हमारा कोर्स ही है PHP and MySQL tutorial के ऊपर। और ये जो PHP है, you know, PHP के बदले आप चाहे तो जावा यूज कर सकते हो, सी शार्प यूज कर सकते हो, पाइथन यूज कर सकते हो, रूबी यूज कर सकते हो। आजकल तो जावास्क्रिप्ट का अपना खुद का फ्रेमवर्क है, that is your Node JS, उसका फ्रेमवर्क आ चुका है एक्सप्रेस। तो guys it's totally depend on the requirement, but mostly PHP use होता है एंड ये बहुत जरूरी है अभी भी 2020 में, you know, भले ओल्ड डेज आप बोल दो, लेकिन अभी भी ये बहुत इंपॉर्टेंट है। So in our case PHP and MySQL अगर आप कर लेते हो, you are a backend developer. Alright guys, तो मैं आपको लाइव प्रैक्टिकल करके दिखाता हूँ। ये देखिए मेरे पास ऑलरेडी एक कोड है।
इसको कॉपी फाइल पाथ करता हूं, ठीक है, अपने कोड एडिटर पे नहीं अपने ब्राउजर पे जाता हूं और यहाँ पे मैं इसको कर देता हूं पेस्ट। और मैं अगर सिंपली पेस्ट करूंगा तो ये रन होगा नहीं, क्यों? इसका एक्सटेंशन है डॉट पीएचपी एंड इसका बिल्कुल टेंशन मतलब मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको कंप्लीट बताऊंगा फाइल का नाम कैसे सेव करना है, कहां सेव करना है, you know. तो लोकल होस्ट आपको लिखना पड़ता है सबसे पहले, और सिर्फ लिखने से काम नहीं चलेगा, आपको क्या करना पड़ेगा गाइस, यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने जैम सर्वर ओपन किया है। पहले अपाचे जो है इसको आप स्टार्ट करना है एंड then MySQL, ताकि आप दोनों को एक साथ कनेक्ट कर सकते हो। दैट इज पीएचपी को चलाने के लिए we have Apache and then for MySQL we have MySQL. इस तरीके से मैंने दोनों को कर दिया है स्टार्ट। आप ग्रीन ये देख सकते हो। ऑलराइट, एंड डोंट वरी, ये सब हम आगे जरूर देखेंगे। ये तो बस एक क्विक इंट्रोडक्शन जो मैंने आपको बताया कि BackEnd Development कहां पे काम आ जाता है। अब अगर इसको मैं लोड करूंगा, बूम गाइस, देखिए आप देख सकते हो हमारा वेबसाइट ये आ चुका है and we have this contact us form. सोच लो ये वही क्लाइंट का पोर्टफोलियो था। सो गाइस आप देखिए यहाँ पे मैं डिटेल्स फिल कर लेता हूँ। ये जो नंबर मैंने लिखा है ना, ये मेरा नंबर नहीं है, ठीक है, मैंने बस लिख दिया, <laughs> आई डोंट नो किसका नंबर। तो मैं Thapa at the rate Gmail dot com लिख रहा हूँ एंड ये भी मेरा ईमेल नहीं है, प्लीज इस पे ईमेल मत करना। मेरा ईमेल लिखता हूँ, this is my second video लिख देता हूँ इस तरीके से, on back end development, back end development simple सा शॉर्ट लिखा। सो सबमिट जैसे ही मैं करूंगा गाइस, आप देख सकते हो बूम, इंफॉर्मेशन एडेड सक्सेसफुली। वापस से सेम पेज। अब मुझे ये देखना है कि जो ये यूजर ने अभी जस्ट मैंने जो डेटा फिल किया वो एग्जैक्टली सेव हुआ नहीं। So you have to write local host forward slash P H P my admin. Alright, आप देख सकते हो गाइस ये थोड़ा सा टाइम ले रहा है, लेकिन इतना भी नहीं ले रहा, हार्डली इसने तीन सेकंड का टाइम लिया। और ऑलरेडी मैंने कोड पे गाइस ये ये सब हम आगे जरूर देखेंगे। बस यहाँ पे आप डेटाबेस कनेक्शन में देख सकते हो यूट्यूब डेटाबेस, ये मेरा डेटाबेस का नाम है, तो आप देख सकते हैं यूट्यूब डेटाबेस, यहाँ पे इसको मैंने क्लिक किया। We have one table that is user information data, user info data and three two one boom guys, देखिए Vinod Thapa, Thapa at the rate Gmail dot com, zoom कर देता हूं, एक सेकंड को ज्यादा जूम हो गया। और यहाँ पे आप देख सकते हो, देखिए Thapa at the rate Gmail dot com and then we have ये नंबर और this is my second video on back end development. ये जस्ट अब भी मैंने आपके सामने, अब भी टाइम भी आप नीचे देख सकते हो गाइस, अभी छह पचास सुबह की छह पचास हो रहा है, अब भी जस्ट आपके सामने किया। So this is it guys, ये है आपका BackEnd Development. आपने वेबसाइट तो बना दिया जो हमें दिखाई दे रहा है, जैसे मैंने फिल्म का आपको एग्जाम्पल दिया था, ये सब आपके कैरेक्टर्स है। अब कॉन्टैक्ट अस फॉर्म में तो कुछ ना कुछ हमें back end behind the scene functionality चाहिए, तो ये वही बिहाइंड द सीन फंक्शनैलिटी है कि कैसे आप आपने सबमिट बटन पे ऐसा क्या कोड लिख दिया जिससे वो आपके डेटाबेस पे जाके स्टोर हो गया। ये है आपका बिहाइंड द सीन फंक्शनैलिटी। तो अगर आप ये बिहाइंड द सीन फंक्शनैलिटी कर पाते हो, you are a back end developer. ये इतना सिंपल आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। और मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बता दिया था that back end is simple. So I really hope guys आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। अब नेक्स्ट टाइम से आप ये नहीं पूछोगे कि क्या होता है BackEnd Developer, मैंने आपको पूरा बता दिया कि BackEnd Development की हमें कब जरूरत पड़ती है और उसका काम क्या है, right. Again behind the scene functionality को हैंडल करना।
This is it, इतना सिंपल। सो गाइस आज इस वीडियो के लिए इतना ही। एंड ऑलरेडी इस वीडियो को भी मैं अपने इस प्लेलिस्ट पे ऐड कर दूंगा। अगर आपने प्रीवियस वीडियो नहीं देखा तो जरूर देखिए, क्योंकि इसमें मैंने वर्क फ्लो आपको बताया कि हम आगे कैसे बढ़ने वाले हैं। एंड गाइस मैं डेली ऐसे ऑसम वीडियोस क्रिएट करता रहता हूँ एंड मैं बिल्कुल नहीं चाहता कि आप ऐसे ऑसम वीडियोस को मिस कीजिए। So please subscribe my channel Thapa technical. और आपको राइट साइड में एक रेड कलर का बेल आइकन, एक घंटी दिखाई देगा, उसको हिट कीजिए, उसको क्लिक कीजिए, ताकि जो भी वीडियो मैं अपलोड करूँ सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आपको खुद से मैनुअली सर्च ना करना पड़े। कुछ भी डाउट हो तो बेफिक्र होकर नीचे कमेंट कीजिए, मैं आपकी जरूर हेल्प करूंगा। So till then guys, thank you so much, take care.